Welcome to the GK tricks with Pranav. तो friends, RBI office attendant language proficiency test LPT, इसका email आ चुका है मुंबई रीजन के स्टूडेंट को। अगर आप किसी और रीजन से बिलोंग करते हैं, किसी और ऑफिस के लिए आपने अप्लाई किया और आपको भी email आया है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए, क्योंकि ये तो कंफर्म है मुझे जिन स्टूडेंट ने कांटेक्ट किया था वो सारे हैं मुंबई ऑफिस के, तो उनको email आ चुका है कि LPT के लिए उनको जाना है नाइन्थ ऑफ सितंबर को। शायद बेंगलोर के स्टूडेंट को भी email आया है, तो आप भी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए कि आपको LPT की डेट क्या बताई है। अगर और भी कोई ऑफिस है जैसे अहमदाबाद है या फिर तिरुवनंतपुरम है, चेन्नई है, गुवाहाटी वगैरह है, दिल्ली है, अगर उनको भी email आया है, लखनऊ के लिए email आया है, तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। अगर नहीं आया है तो उनको भी आ जाएगा। ये ऑफिस टू ऑफिस वेरी हो सकता है क्योंकि ये ऑफिस ही कैरी करता है LPT वगैरह। अब ये IBPS का इशू नहीं है, IBPS ने आपका ऑनलाइन एग्जाम ले लिया, इसके बाद में आप ऑफिस का इशू आ जाता है। तो मुंबई ऑफिस को email आ चुका है, बाकी स्टूडेंट को भी आ सकता है। अब देखिए लास्ट सेवन डे आपकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए LPT के लिए। लगभग आपके लिए 9 तारीख को LPT है, मतलब लगभग 7 से 8 दिन आपके पास में है। तो लास्ट सेवन डे स्ट्रेटेजी क्या होगी आपकी लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट के लिए। Go through passage, poem, questions and answer. तो मैंने आपको प्रीमियम LPT में भी पढ़ा है, आपको पैसेज या फिर पोएम किस तरीके के आ सकते हैं, उस पर से आपको क्वेश्चन आंसर्स आ सकते हैं, किस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन आ सकते हैं, डिटेल में क्वेश्चन आ सकते हैं, ब्रीफ में, या फिर ग्रामर रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं। ये सब मैंने आपको प्रीमियम LPT में पढ़ाया है। तो आपको क्या करना है, मैंने जो प्रीमियम LPT में पढ़ा है वो बार बार रिवाइज करना है। अगर आपको और भी कोई पैसेज या फिर पोएम पे से क्वेश्चन आंसर मिलते हैं तो वो सॉल्व करने की कोशिश करनी है अपने रीजनल लैंग्वेज में। जो भी आपने रीजनल लैंग्वेज सिलेक्ट की है, मतलब मराठी सिलेक्ट की है, तो उसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी है। लास्ट सेवन डे में आपको बस प्रैक्टिस ही करनी है और रिवाइज करना है, ज़्यादा पैनिक नहीं करना है। नेक्स्ट देखिए, प्रिपेयर ट्रांसलेशन ऑफ वर्ड्स। तो मैंने आपको हंड्रेड से भी ज़्यादा ऐसे वर्ड्स प्रोवाइड किए हैं जो आपके आपके LPT में एक्सपेक्टेड है। ये सारे हैं बैंकिंग और फाइनेंस से रिलेटेड और करंट अफेयर से रिलेटेड वर्ड्स। तो ये सारे आपको प्रिपेयर करने हैं और बार बार पढ़ने हैं, मतलब आपको याद रह जाएंगे। आपको बार बार सिर्फ ओवरलुक करना है तो आपको ये याद रखने पड़ेंगे, क्योंकि टाइम पर आपको ध्यान में नहीं आएगा कि इस वर्ड का ट्रांसलेशन क्या है, अनुवाद क्या है, इसे क्या कहते हैं मराठी में या फिर आपकी लोकल लैंग्वेज में इसे क्या कहते हैं। तो आपको बार बार पढ़ना है, मतलब आपको याद हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, ग्रामर इज मस्ट। तो ग्रामर बिल्कुल इंपॉर्टेंट टॉपिक है LPT के लिए। ग्रामर रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं। प्रीवियस ईयर LPT मतलब 2018 का LPT का प्रिपेयर भी मैंने आपको दिखाया था, उसमें कैसे क्वेश्चन आए थे ग्रामर रिलेटेड वो भी मैंने आपको बताया था। अगर आपने प्रीमियम LPT परचेस नहीं की है तो जल्दी से जल्दी परचेस कर लीजिए। सिर्फ 7 दिन है आपके हाथ में LPT क्रैक करने के लिए। प्रीवियस ईयर LPT भी मैंने उसमें प्रोवाइड किया था, 2018 में जो पेपर आया था उसका डिटेल सोल्यूशन मैंने प्रोवाइड किया है। तो ग्रामर में कैसे क्वेश्चन आते हैं, सिनोनिम्स आते हैं, एंटोनिम्स आते हैं और भी कई सारे टॉपिक्स आते हैं, ये सब मैंने आपको बताया है। तो ग्रामर के जो भी टॉपिक्स मैंने बताए वो सब आपको प्रिपेयर करने हैं।
नेक्स्ट देखिए, translation of passage can be ask. अब आपको ट्रांसलेशन ऑफ पैसेज, ये थोड़ा हाई लेवल या फिर मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन भी आप कह सकते हैं, लेकिन अगर आरबीआई ने चाहा, अगर हाई लेवल एलपीटी पूछनी है, उनको लेनी है, तो वो ऐसा क्वेश्चन भी दे सकते हैं, ट्रांसलेशन ऑफ पैसेज। जनरली ऐसा आएगा नहीं, लेकिन आ भी सकता है, तो आपको प्रिपेयर रहना है। और ये भी मैंने प्रीमियम एलपीटी में कवर किया है, ट्रांसलेशन ऑफ पैसेजेस। नेक्स्ट देखिए, एसे एंड लेटर राइटिंग। अब कई सारे स्टूडेंट ने मुझे पूछा है कि एसे और लेटर राइटिंग एलपीटी में आता है क्या, तो देखिए अभी तक एसे और लेटर राइटिंग आरबीआई के एलपीटी में नहीं आया, RBI Attendant के एलपीटी में एसे और लेटर राइटिंग नहीं आया, क्योंकि आपके पास सिर्फ थर्टी मिनट्स होते हैं और थर्टी, थर्टी मिनट्स में आपको एसे और लेटर काफ़ी हार्ड हो जाएगा। लेकिन पूछा भी जा सकता है, ऐसा नहीं कि अब तक पूछा नहीं गया है इसलिए इस बार पूछा नहीं जाएगा। तो लेटर राइटिंग का फॉर्मेट क्या होना चाहिए, ऐसे कैसे लिखना है, ये सब मैंने प्रीमियम एलपीटी में कवर किया है। अब आप टॉपिक पूछेंगे कि ऐसे का कौन सा टॉपिक आ सकता है या फिर लेटर राइटिंग का कौन सा टॉपिक आ सकता है, तो ऐसे जनरली जो S S C C H S L के टॉपिक्स होते हैं, करंट अफेयर्स के जो टॉपिक्स होते हैं उस पर पूछा जा सकता है। और लेटर के जो टॉपिक्स हैं वो जनरली एडिटर को लेटर रखिए, पोल्यूशन के ऊपर एडिटर को लेटर रखिए, या फिर और कोई सोशल इश्यू इस पर एडिटर को लेटर रखिए, ऐसा आपको पूछा जा सकता है। लेकिन सिर्फ zero point zero one percent chances है ऐसे और लेटर आपके एलपीटी में आने के, तो इसका ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, लेकिन प्रिपेयर रहना है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है फ्रेंड्स, आपको बस प्रिपरेशन करनी है और रिवीजन पर ध्यान देनी है। ऑलरेडी प्रीमियम एलपीटी में आपके सारे टॉपिक्स कवर हो चुके हैं। Don't panic, just give your best. तो आपको पैनिक नहीं करना है, बस सात दिन है, आपने सब कुछ पढ़ रखा है, आपकी मदर टंग है, आपको ये लैंग्वेज डेफिनेटली आती है, आपको कुछ पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट आपका बेस्ट देना है और एलपीटी को क्रैक करना है। आपको कुछ डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मुंबई ऑफिस के अलावा और भी कोई रीजन का अगर आपको email आया है एलपीटी के लिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर बताइए। स्टडी करते रहिए। All the best for your LPT.